दोस्तों जीके का पांच जो सवाल आपकी जिन्दगी बदल दे तो चलिए इस कमाल की वीडियो को हम अभिवर इसी वगप सुरू करते हैं कि इस वीडियो में सभी बीमारीयों के बारे में बताई गई है आप लोग को बचाव के लिए तो चलिए सुरू दोस्तों कर देते है सवाल नमबर एक भैस का दूठ पीने से क्या फाइदा मिलता है नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कर देना कि आप तक जनकारी मिलती रहे दोस्तों दोस्तों इसका सही अंसर है हडड़ी मजबूत रहता है बुढ़ापे तक इसलिए भैस का दूठ जो है वो पीना चाहिए और मांस भी मजबूत रहता है दांत भी मजबूत रहता है जितनी सरीर के हड़िया में हाए वो बिल्कुल मजबूत हो जाती है भैस का दूठ पीने से सवाल नमबर दो काच्या केला के सबजी खाने से क्या फायदा मिलता है शरीर में दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो बलाई चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कीजेगा दोस्तों इसका सही अंसर है खून में कभी कैंसर नहीं होता है इसलिए जो है वो काच्या केला का सबजी खूब खाना चाहिए सीजन में दोस्तों मैं 20 बार कहता हूँ कि काच्या केला का सबजी खाये और कैंसर के रूग दूर भागाईए सवाल नमबर तीन भिंडी की सबजी को किस मौसम में खाना चाहिए ज्यादा कि सडी खानधा रहे और लाकवा की और फालिस की बीमारी नहीं हो दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों इसका सही अंसर है गर्मी के मौसम भिंडी की सबजी और भाद खाना चाहिए कि खुब सरी ठांधा हो जाए और पेट भी साफ हो जाए तो सुवत सरी दुरंत खता है और अराम देह में मिलता है सवाल नमबर चार सुखान खाने से क्यों पेट दर्द करने लगता है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई मेरे दोस्त चरूर कर देना दोस्तों इसका सही अंसर है सुखान आरियल में मिसरी या चीनी नहीं मिला कर खाने के कारण पेट दर्द करने लगता है इसलिए सुखा नारियल में मिसरी या चीनी मिला करके खाएं कि पेट बिल्कुल दरद न करें दोस्तो सवाल नबर पांच कमजोर लोगों को दूध में क्या मिला कर खाना चाहिए और पीना चाहिए दोस्तो नहीं जानता है तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कर देना कि चैनकारी आप तक मिलती रहे दोस्तो इसका सही अंसर है दूध में होरलिस मिला कर खाना चाहिए कि दूध पचे और थोड़ा सा उसमें चीनी डाल देना चाहिए कि दूध खूब असानी से पचे और सिहत भी बन जाए दोस्तो वीडियो पसंद आए तो लाइक चैनल सब्सक्राइब मेरे भाई जरूर कर